तो बच्चों ये क्वेश्चन कह रहा है कि इस क्वेश्चन में सिस्टम ऑफ चार्जेस हैं, दो चार्जेस आपको दिखाई पड़ रहे हैं इसमें, ठीक है, QA और QB, और दोनों की वैल्यू सेम है लेकिन चार्जेस अपोजिट है। और जिस पॉइंट पे लोकेटेड है ए बी, उनके तीन तीन कोऑर्डिनेट्स दिए गए हैं। आप सभी जानते हैं कि ये three D system, three dimensional system में इस तरीके से, अगर आपको दिख पा रहा हो, मैं कोशिश कर रहा हूं दिखाने की, लाइक this, है ना, तो एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस, ये तीन, एक्स वाई जेड, ये तीन दिए जाते हैं। तो मैं इसको यहाँ पर ड्रॉ करता हूं बच्चों, और ड्रॉ करके आपको एक्स वाई जेड तीनों एक्सिस को यहाँ पे ड्रॉ करके आपको बताने की कोशिश करता हूं। तो हमने लिया लाइक this, ये, तो this is plus X axis, this is plus Y axis, this is plus Z axis. Z के पीछे आप इस तरीके से चले जाएंगे तो ये माइनस जेड मिल जाएगा, और इसके पीछे आप चले जाएंगे तो माइनस एक्स, और वाई के नीचे चले जाएंगे तो माइनस वाई आपको मिल जाएगा बच्चों। अब क्वेश्चन कह रहा है कि चार्ज QA के जो कोऑर्डिनेट्स है वो zero comma zero comma minus fifteen है, zero comma zero comma minus fifteen, यानी कि एक्स वाई और जेड। तो एक्स वाई जीरो पर है तो आप सीधे सीधे जीरो पर आ जाइए, और जेड की वैल्यू माइनस फिफ्टीन है यानी माइनस जेड की तरफ आप चले जाइए, तो ये आपका यहाँ पे रखा हुआ है QA, और ये जो दूरी आपकी दिख रही है पंद्रह सेंटीमीटर है, माइनस नहीं लगा रहा हूं क्योंकि वो माइनस जेड पे ही दिया हुआ है बच्चों, ठीक है। अब आपका जो चार्ज QB है उसके कोऑर्डिनेट्स आपको दिए गए हैं zero comma zero comma plus fifteen दिए गए हैं, तो एक्स वाई एंड जेड। तो पहले तो आप जीरो कॉमा जीरो पे रहेंगे और प्लस फिफ्टीन है तो आप यहाँ पर आ जाएंगे, यहाँ पे आपका चार्ज QB दिया गया और ये भी फिफ्टीन सेंटीमीटर दिया गया है बच्चों। तो इन दोनों के बीच की डिस्टेंस, QA और QB के बीच की ये जो डिस्टेंस है पंद्रह और पंद्रह जोड़ के ये तीस सेंटीमीटर की डिस्टेंस हो जाएगी, थर्टी सेंटीमीटर की डिस्टेंस हो जाएगी। और एक प्लस चार्ज एक माइनस चार्ज है, दोनों के मैग्नीट्यूड सेम है, है ना। जैसे QA है वो प्लस चार्ज है, QB है वो माइनस चार्ज है, दोनों के मैग्नीट्यूड बिल्कुल सेम है। तो ये एक डाइपोल बना रहे हैं, और फिजिक्स में डाइपोल मोमेंट की डायरेक्शन माइनस से प्लस की तरफ होती है, माइनस से प्लस की तरफ होती है। तो ये उसकी मैंने डायरेक्शन ले ली। अब बच्चों नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग चलते हैं, ठीक है ना। अब पहला क्वेश्चन पूछा गया है टोटल चार्ज यानी क्यू टोटल। तो क्यू टोटल सिस्टम का, या मैं लिख दे रहा हूं, टोटल चार्ज ऑफ सिस्टम पूछा गया है। तो क्यू टोटल ऑफ सिस्टम क्या हो जाएगा, Q A plus Q B हो जाएगा, और ये हो जाएगा plus two point five into ten to the power minus seven plus bracket में minus two point five into ten to the power minus seven हो जाएगा, और इसका रिजल्ट निकल के आएगा बच्चों जीरो। तो सिस्टम पे पूरा चार्ज कितना है, जीरो है। अब वो कह रहे हैं सिस्टम का डाइपोल मोमेंट निकालिए। तो dipole moment P is equal to होता है any charge Q into distance D, दोनों के बीच की डिस्टेंस D, ठीक है ना। तो ये आपका जो इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट आएगा एनी चार्ज, तो एनी चार्ज में मॉड वैल्यू 2.5 into ten to the power minus seven रख देते हैं, और बीच की डिस्टेंस जो है वो 30 सेंटीमीटर डिवाइडेड बाई 100 ये मीटर में कर लेते हैं, और ये आपका चार्ज कूलम में है। तो आपका मल्टीप्लाई करने पे जो आंसर आ रहा है वो आ रहा है 7.5 into ten to the power minus eight, seven point five into ten to the power minus eight, और इसकी डायरेक्शन होगी टूवर्ड्स प्लस जेड एक्सिस। इसकी डायरेक्शन होगी बच्चों टूवर्ड्स प्लस जेड एक्सिस। तो यहाँ पे क्वेश्चन बच्चों खत्म हो जाता है। थैंक यू वेरी मच, नमस्कार।